कोरोना के खिलाफ जंग में रिम्स ने एक नई उपलब्धि हासिल की है। कोरोना काल में रिम्स प्रबंधन के सराहनीय योगदान को सराहा जा रहा है। एक लाख से ज्यादा Covid जांच कर रिकॉर्ड कायम किया है रिम्स प्रबंधन ने। 24 अप्रैल से अब तक रिम्स में एक लाख चार सौ बीस सैंपल की आरटीपीसीआर टेस्ट की गई है। इनमें आठ हजार एक सौ सैतालीस सैंपल की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जबकि बानवे हजार दो सौ तिहत्तर सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने रिम्स की टीम को बधाई दी है। धैर्य, कर्तव्यनिष्ठा और ईमानदारी के साथ काम करने के लिए आभार जताया है। और अधिक जानकारी के लिए सीधे रुख करेंगे अपने सहयोगी अंजनी का। अंजनी, कोरोना के खिलाफ लड़ाई में रिम्स ने एक उपलब्धि हासिल की है। एक लाख से अधिक सैंपल की जांच की गई है और इसके लिए स्वास्थ्य मंत्री की ओर से बधाई भी दी गई है।
काल में काम किया है, बधाई के पात्र जरूर हैं और स्वास्थ्य मंत्री ने ट्वीट कर बधाई दी है तो एक बड़ी बात होती है। इससे देखिए टीम का मनोबल जो है वो बढ़ता है और बेहतर तरीके से काम करने की एक प्रेरणा मिलती है। और टेस्ट करना लगभग एक लाख से ज़्यादा जो है वो टेस्ट किए गए हैं, सैंपल कलेक्ट किए गए हैं और उसका टेस्ट किया गया है। तो वैसे में आप समझ सकते हैं कि पूरी जो टीम है वो कितनी लगातार दिन रात मेहनत करते रही है। इसके साथ साथ यदि हम बात करते हैं तो जिस तरह से रिम्स में कोरोना पॉजिटिव मरीजों का इलाज हुआ, राज्य के चार से पाँच मंत्री जब कोरोना पॉजिटिव हुए तो तमाम लोग यहीं इलाज कराए। तो पूरी जो टीम है, डॉक्टर्स की टीम है, नर्सेस की टीम है और तमाम जो मेडिकल कर्मी हैं वो बधाई के पात्र हैं, क्योंकि अपना जान जोखिम में डालकर ऐसे समय में काम करना और मरीजों का इलाज करना और सैंपल का टेस्ट करना एक बड़ा संघर्ष वाला काम था। और वैसे में लगातार स्वास्थ्य मंत्री ने भी कई बार तमाम लोगों का मनोबल बढ़ाने के लिए ये रिम्स में आते रहे थे और ये उनका हौसला बढ़ाते रहे थे। तो आज जो उन्होंने जो ट्वीट किया है, ट्वीट कर उन्होंने ये जानकारी दी है कि एक रिकॉर्ड बनाया गया है रिम्स के द्वारा, तो वो पूरी टीम बधाई के पात्र है और ऐसे में आ, काम करने का जो है वो और लोग बेहतर तरीके से काम करते हैं। देखिए, जिस तरह से तेईस मार्च से लेकर यदि दस सितंबर तक का जो आंकड़ा है उसको आप देखेंगे तो जरूर कहा जा सकता है कि लगातार टेस्ट करना और हर बार जो है स्पेशल ड्राइव चलाकर रांची में लगभग आठ से दस लोकेशन में टेस्ट सैंपल जमा करने किया जाता रहा था और राज्य के कई जिलों में भी कैंप लगाए गए थे। तो सरकार भी चाहती है कि आ, कोई कोरोना पॉजिटिव हो तो वो ट्रेस आउट हो तो उनका इलाज बेहतर तरीके से हो सके और स्वस्थ होकर लोग घर भी लौटे, क्योंकि एक बड़ी चुनौती राज्य सरकार के आ, सामने थी, हेमंत सरकार के सामने थी और उस चुनौती को जो है आ, सरकार ने बहुत सही तरीके से लिया और इस चुनौती को पूरा करने में तमाम जो मेडिकल के जो जो टीम रही है, डॉक्टर्स रहे हैं, रिम्स के डायरेक्टर रहे हैं, तमाम लोग जो हैं कहीं से भी कोई कोताही नहीं बरती है।
जी।
भले कई लोगों की मौत हुई है, वो वो एक दुख की बात है, लेकिन ये हम जरूर कह सकते हैं कि कोरोना पॉजिटिव मरीजों का इलाज हो, सैंपल कलेक्ट किया जाए, तो इन चीज़ों में जो तालमेल देखने को मिला है इस सरकार में, वो एक बड़ी बात है।
हम्म, हम्म।
और ये भी देखिए, जो सैंपल जो सरकारी सरकार के द्वारा जो लिया जा रहा था, मेडिकल टीम के द्वारा लिया जा रहा था, वो पूरी तरह से निःशुल्क था।
जी।
रांची के सदर हॉस्पिटल में भी कलेक्ट होता है, प्रतिदिन वहाँ सैंपल कलेक्ट होते हैं। तो इस तरह का जो अभियान सरकार ने चलाया, और यही वजह है कि यदि पूरे भारत के परिप्रेक्ष्य में हम देखते हैं तो झारखंड जो है बेहतर पोजीशन में है। कई राज्यों की स्थिति काफ़ी खराब है, जहां चार हजार, बीस हजार पर डे कोरोना पॉजिटिव मिल रहे हैं। तो उस परिप्रेक्ष्य में हम देखेंगे तो झारखंड अन्य राज्यों की तुलना में बेहतर है और काम करने के मामले में भी आ, ये पूरी टीम जो है बधाई के पात्र है।
जी, धन्यवाद अंजनी इन तमाम जानकारियों के लिए, इस बातचीत के लिए। तो स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने ट्वीट कर रिम्स की टीम को बधाई दी है। धैर्य, कर्तव्य निष्ठा और ईमानदारी के साथ काम करने के लिए बधाई दी गई है।